आज हम लोग क्या पढ़ेंगे? घनमूल। देखो घनमूल को इंग्लिश में क्या बोलते हैं आप जानते हो? Cube root. तो इसका बेसिक क्या होता है वो चीज़ पहले हम बात करते हैं। इधर साइड में आप ध्यान से देखो, जैसे अगर चिन्ह की बात करें तो चिन्ह में थोड़ा सा अंतर रहता है वर्गमूल से। जैसे अगर हमें इसका घनमूल निकालना है तो यहाँ पर तीन लिखा होना जरूरी है उसकी चुरकी पर, समझ रहे हो ना? समझ में आ रहा ना? पूनम कुमारी कमेंट आ रहा आपका, नेहा वर्मा आपका भी आ रहा है, और भैरा राम तुम्हारा भी कमेंट आ रहा बचवा। चलो समझो, चलो ठीक है, ये चिन्ह समझ गए ना कैसे होता है। अब साथियों घनमूल पढ़ने के लिए सबसे पहले हम लोगों को घन याद होना चाहिए, घन याद होना चाहिए। देखो बहुत आसान हो जाती हैं चीजें अगर याद होता है। जैसे इधर साइड में समझो, अगर हम आपसे बात करें, एकदम छोटी सी संख्या ले लें, मान लो मैंने ले लिया सत्ताईस, और हम इससे आपका इसका घनमूल पूछे सत्ताईस का, तो आप सभी बता लोगे क्योंकि ये बहुत ही छोटी सी गिनती है, सभी बता लोगे ना, क्योंकि बहुत आसान है ये, आसान हो जाती है अगर याद होता। जैसे इधर साइड में समझो, अगर हम आपसे बात, आवाज वगैरह सब मस्त आ रही, कोई दिक्कत नहीं, मैं चेक कर रहा था। चलो तो ये हो जाएगा तीन। हम सबको पता है तीन कैसे हो गया, क्योंकि हमें याद है। क्या याद है? हमें ये याद है कि तीन का जो घन होता है भाई साहब वो सत्ताईस होता है। तो बाबू हो भैया हो, अगर इसका घन सत्ताईस होता है तो सत्ताईस का घनमूल तीन होगा, मतलब रिवर्स होता है। ऐसे जैसे आपने केमिस्ट्री में पढ़ा होगा, जो लोग पढ़े हैं रिएक्शन वगैरह पढ़े हो कि नहीं, आ, ये होता नहीं इसमें ऐसे, और ये इसमें क्या होता है ऐसे, देखे हो कि नहीं, मतलब बराबर। तो उसी तरह से हमें क्या करना है, याद करके चलना है। आज हम आपको लिखवाएंगे घन पचास तक का। जिनको याद है उनके अपच नहीं होने वाली है, जिनको याद है वो सबसे पहले कमेंट करके बताएंगे हाँ मुझे आता है। हम देखते हैं कि पचास सौ लोग में आप सबसे पहले बता पाते हो कि नहीं, और अगर आप बता लेते हो तो हम मान लेंगे कि आपको याद है। चलो ठीक है, देखते हैं। चलो चलो स्टार्ट करें फिर। रेडी, सभी तैयार हो ना भाई साहब? चलो आ, इसको मैं इधर रख देता हूँ, ये दिख रहा है का? अबे भाई ना दिखो यार, तुम इधर हो जाओ।
दिखना भी गड़बड़ है ना, दिखना भी गड़बड़। थोड़ा सा रुक जाओ दो सेकंड। चलो ठीक है, अब एकदम शुरू से आ जाओ फटाफट। वन वन नंबर आप सभी जानते हो, वन का तो कोई बताने वाली बात ही नहीं है। दो से शुरू करते हैं। दो का घन कितना होगा? जो सबसे पहले कमेंट करेंगे उनका नाम बोला जाएगा, इसलिए आप कोशिश करो सबसे पहले कमेंट करो और पहली नज़र में बने रहो। चलो तो प्रिय साथियों, ये क्या है? संख्या है, और ये क्या है? उनका घन है, जिन्हें बोलते हैं क्यूब। ये याद कर लोगे तो आसानी हो जाएगी। चलो जैसे मैंने लिखा टू, संख्या क्या है? टू। अब टू का घन बताओ। चलो ये घन का मतलब तीन घात, कितना आएगा? हम सभी कर सकते हैं, बहुत आसान है, सिंपल है। देखो ये तीन घात का मतलब है कि इसको तीन बार गुणा करना है। क्यों भाई साहब, यही तो करना है ना बाबू, यही तो करना है ना। रविता कुमारी, नीतेश पटेल, श्रेयांश पटेल, चंद्रधर, अनुराधा, हर्षित पांडे, मनोज, संस्कृति जायसवाल। चलो ठीक है, तो दो दूना चार, चार दूना आठ। ये मैं सब नहीं करवाऊंगा कि सोचो कि हम सब यही करेंगे, दिन भर गुणा करेंगे, नहीं। इसकी हम आपको ट्रिक भी बता देंगे, लेकिन ट्रिक भी ऐसे आसान नहीं है घन की, उसमें भी बहुत बुझाना पड़ता है। देखो समझो। अच्छा दूसरी संख्या पे अगर हम चलें तीन, तीन का क्यूब कोई बताएगा सबसे पहले? जब मैं पूछूं तभी, पहले नहीं। देखो तीन का भी वैसे ही हो जाएगा, सेम टू सेम वैसे ही तीन का भी हो जाएगा। देखो यहाँ समझो, तीन का क्यूब का मतलब है तीन गुणा तीन और ये तीन, तीन त्रिका नौ और नौ का तीन में गुणा करो सत्ताईस। कुछ ऐसे गधे हैं ना, उनको ये लगता है कि तीन का घात तीन का मतलब होता है तीन त्रिका नौ, और वो क्या करते हैं, इसका मान नौ बता देते हैं। लेकिन ऐसे नहीं होता बच्चा। देखो ये तीन घात का मतलब है कि ये तीन बार गुणा होगा। तीन बार गुणा होने का मतलब ये है कि ये दोनों गुणा करके नौ आ रहा है, तो बगलिया वाला जो तीन है उसका भी करोगे तो सत्ताईस हो जाएगा। समझ गए ना आप, हमारी बात को समझ रहे हो ना? बस यही है सिंपल सा, इसमें कुछ नया थोड़ी है। आगे चलें। विशाल राठौड़, विशाल जी देखो उसी ऐप में है बाबू, ठीक है, एप्लीकेशन में है। और ये बात वाली क्लास तो है नहीं कि मैं आपको बताऊं यहाँ पे समझाऊं। नंबर पे इंक्वायरी करो दिन में, जिनको कोई इंक्वायरी करना है नीचे नंबर चल रहे हैं उन पे संपर्क करो। चलो तो आगे बढ़ते हैं। आ, दो का मैंने मिटा दिया मिस्टेक से, ये तीन का, चलो आ, ये लो मैंने लिख भी दिया, इसमें देर नहीं लगनी है। अच्छा चार का चलो फटाफट, क्यों थोड़ा जूम वूम कर रहा है का ये? लाइट तो सारी जल रही है यार। चलो चार का।
चार का भी ऐसा ही कर लोगे, बहुत ही सिंपल सा है भाई। छोटू यादव बताइए कितना आएगा चार का? चौसठ। अब ये गुड़ा उड़ा करने का क्या मतलब है भाई, ये लफड़ा मैं नहीं करने वाला हूं, मैं डायरेक्ट लिख दूंगा। चार का क्या हो जाएगा? चौसठ। लिख लो इसको, याद करना, जैसे बोलूंगा आपके जुबान पे रहना चाहिए, फट से उगल देना, समझ रहे हो ना। चलो पांच का याद रहना चाहिए, पांच का एक सौ पच्चीस। जैसे तुमको अपना नाम याद रहता है ना, कोई पूछे क्या नाम है बताते हो फट से, हमारा नाम विशाल पाल है, हमारा नाम हर्षित पांडे है, हमारा नाम श्रेयांशी है, गोलू है, मुकेश है, नंदनी है, प्रिया है। आपका सबका नाम याद रहता है ना भाई? हाँ, आज एक नया नाम आया है, बड़ा खतरनाक है, इनका नाम है लौन, पता नहीं क्या लिखा भाई, गैंग लगा के, चलो जाने दो, नहीं पढ़ेंगे। छठवां, इसका क्या होगा भाई? छह का कोई बताएगा? भारती लहरी जी बताइए, आप ही बताइए, बहुत देर में आए फुर्सत से। छह छक छत्तीस छक्का दो सौ सोलह होगा ना, तो इतना तो हो गया। हाँ इतना तो हो गया क्लियर कंप्लीट। छाप लो सभी, फटाफट छाप लो। परवेज आलम, संस्कृति जायसवाल, सभी को याद है? अच्छा एक बात बताओ, ईमानदारी से बताना, दिल पे हाथ रख के, कितने तक याद है आपको? दस तक, बीस तक, पंद्रह तक, पचास तक, या एक को नहीं याद है? कुछ नहीं याद है। शर्माना नहीं, बिल्कुल दिल से बताना, कोई देख नहीं रहा तुमको, बिल्कुल जहां भी बैठे हो, जैसी स्थिति में बैठे हो, कोई नहीं देख रहा है। चलो बता दो कितने तक याद है? मनोज बघेल जी आप ही बता दीजिए, हरिओम सिलावत, हर्षित पांडे, सभी बच्चे बताइए कितने तक याद है? तो भाई कमेंट करने में इतना काहे शर्माते हो? हाँ इतना शर्माया ना करो, नहीं कुछ नहीं होने वाला है। फटाफट बताओ, जल्दी करो, जल्दी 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 जल्दी, फटाफट फटाफट, कितने तक याद है? रणविजय बता रहे दस तक याद है, ज्योति मिश्रा को दस तक याद है, रामफाल को भी याद है भाई, हाँ अनुराध अनुराधा को बीस तक याद है। अच्छा अनुराधा आप उन्नीस का बता दो जल्दी से, उन्नीस का बता दो जल्दी से, बता दिए, चलो ठीक है। तो ये मैं मिटाता हूँ, इतना हो गया। अब चलो आगे बढ़ते हैं फिर। देखो कम से कम अगर आपको कंपटीशन का एग्जाम देना है तो ये मान लो कम से कम तीस तक तो याद ही करे रहो यार, कंपटीशन में जाना है तो तीस तक, और बाकी अगर पचास तक याद कर लो तब तो और अच्छी बात है। हाँ पचास तक अगर याद कर लो तब तो और सुंदर बात है। चलो देखो इसको याद करने से होगा क्या, अगर आपका कोई भी क्वेश्चन होता है, आप एग्जाम में बैठोगे, कहीं आपको मान लो घनमूल ही निकालने को आ गया, जैसे कि मान लो आपको याद है, क्या याद है कि 25 का जो होता है वो कितना होता है, पंद्रह हजार छह सौ पच्चीस। क्यों भाई मैं सही लिख रहा हूं ना?
पंद्रह हजार छह सौ पच्चीस होता है ना पच्चीस का। तो अगर आपको कहीं कोई इसका घनमूल करने को बोले तो तुम बिना करे फट से बता सकते हो पच्चीस होगा। क्यों? क्योंकि तुम्हें घन याद है। और अगर नहीं याद है तो फिर ऐसे हराई फंदाओगे, इसे ऐसे करोगे, हाँ, काटो पीटोगे, गुणनखंड करोगे, अरे बहुत कुछ करोगे, टाइम जाएगा ना, टाइम वेस्ट होगा ना। और आजकल समय का जो है बहुत बड़ी कीमत है। समझ में आ रहा ना भाई सभी को? विनय कुमार आ रहा समझ में? चलो इधर आगे बढ़ते हैं फिर। अब अगला, ये तो हो गया आपका कितने तक, कितने तक हुआ? अभी तो मैंने शायद छह तक लिखा ना। चलो सात का बता दो सबसे पहले, देखते हैं कौन बताता है। संख्या सात, सात का घन कोई बताएगा? उसके बाद आठ में आ जाना, शर्माना नहीं बिल्कुल। हाँ चलो चलो, रेडी रेडी रेडी। बहुत अच्छे रणविजय जी, धन्यवाद। अब्दुल कलाम जी आ गए हैं भाई, चलो बहुत अच्छी बात है, वेरी गुड। सैड स्टेटस, काहे को सैड हो बचवा तुम? हाँ भाग गई का? चलो देखो इधर, सात सत्ता उनचास सत्ते कितना, तीन सौ तिरालीस। क्यों सही है ना? देखो कैसे आया इधर साइड में समझ लो। हाँ ये सात गुणा सात गुणा सात, तीन बार गुणा कर लो, आएगा ना? बिल्कुल भाई बहुत अच्छे, वेरी गुड। नीतीश जी का आ गया, वेरी गुड, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे पिंटू कुमार। चलो देखो उसी तरह से आठ का करोगे, आठ अठाई चौसठ अट्ठे पाँच सौ बारह होगा। फिर नौ में बढ़ चलो, ये याद करने के लिए लिखवा रहा हूँ, बाकी यहाँ पे मैं तमाशा नहीं कर रहा हूँ। जिनको नहीं याद है, नहीं पता, वो लिख लें, एक तरफ से स्क्रीनशॉट लेते चले, मैं सामने से हट जाता हूँ। ये लो, चलो मैं सामने से हट गया हूँ, लिख लो। याद होना चाहिए, रट लो इनको, तभी आएगा, नहीं आगे कुछ नहीं आएगा, फिर बहुत समस्या होगी, जान लो। इसलिए इन चीजों को याद कर लो आप। याद करने का ये मतलब नहीं कि बैठ के रटो काखा गागा की तरह, नहीं भाई, दो चार बार लिखोगे, एक्सरसाइज करोगे, आ जाएगा आराम से। इसका वर्गमूल करोगे, घनमूल करोगे। कुछ लोग सोच रहे होंगे इसका वर्गमूल तो होगा ही नहीं, होगा, दशमलव में आएगा, होगा, ठीक ना। रामफाल सरोज जी समझ में आ रहा है? अच्छा एक बात बताओ, आप लोग क्लास को लाइक क्यों नहीं किए भाई? क्योंकि मैंने कहा नहीं ना। हाँ मैंने कहा नहीं, आपने किया नहीं। देखो यार समझो, हम सारी कोशिशें कर रहे हैं जो भी हमसे हो रहा है आपके लिए। आप लोग की जिम्मेदारी है क्लास को लाइक करिए बिना बोले, और शेयर करिए अपने व्हाट्सएप के स्टेटस में। ये सैड स्टेटस प्यार वाला, रोमांटिक वाला, दिल तोड़ने वाला लगाने से कुछ नहीं होने वाला है, समझ रहे हो ना? मेहनत करोगे तभी कुछ होगा। इसको ले जाके लगाओ मैथ, आपके बाबू सोना भी पढ़ेंगे ना तो वो भी आगे बढ़ेंगे, उनकी बुद्धि खुलेगी, फिर आपको याद करेंगे, समझ रहे हो ना? चलो तो इसलिए क्या करो, सभी जल्दी से लाइक करके फटाफट शेयर करो।
जल्दी तर, तुरंत तुरंत तुरंत, तत्काल फटाफट, देर नहीं। देखो यार, अगर आप लोग नहीं थोड़ा सपोर्ट करोगे ना, मजा नहीं आता, फिर अंदर से दिल नहीं करता। और बाकी तो आपको हम सारी क्लासें पढ़ा रहे हैं, यूट्यूब पे फ्री पढ़ा रहे हैं, पेड वाली क्लासें भी यूट्यूब पे चल रही फ्री। जल्दी से बस हो जाना चाहिए यार एक मिनट में। भाई बातें तो सुननी चाहिए ना यार, हम आपकी सुन रहे हैं, आपको पढ़ा रहे हैं, आप हमारी सुनो। ऐसा तो कोई बहुत बड़ा चीज मांग नहीं लिया कि हाँ अंगूठा दे दो मुझे द्रोणाचार्य की तरह, नहीं मांगा ना। चलो इसका कितना होगा? सात सौ उनतीस। कितना होगा? सात सौ उनतीस। क्यों, सही है कि नहीं? देखो कैसे होगा, ये तीन बार गुणा होगा, नौ नौ इक्यासी नौ सात सौ उनतीस। उसी तरह से बच्चा अगर दस का करोगे तो दस का क्यूब हो जाएगा दस दहम्मा सौ दहम्मा एक हजार। अच्छा एक बात बताओ, ये दस तक कितने लोग को याद है? सभी बोलो यस। दस तक कितने लोगों को याद है? बोलो yes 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 yes. झूठ नहीं बोलना, लेकिन झूठ बोले कौआ काटे, जान लो, याद रखा ना। देखो कुछ ऐसे नालायक हैं जो लाइक को बोलो तो डिसलाइक कर दिए, उनको ये नहीं पता है। देखो <coughs> देखो बच्चा, जो ऐसे अंगूठा नीचे को है उस पर क्लिक नहीं करना है, हाँ ये डिसलाइक है, जो ऐसे है उसको करना है। अब जो हमसे जलन या जीलियस रखने वाले लोग हैं वो इसको ही करेंगे, तभी कुछ नहीं होने वाला है, समझ रहे हो ना। लेकिन हाँ, अगर आप भूल चूक से कर रहे हो तो जो ऊपर को है उस पर क्लिक करना, अंगूठा ऊपर को, नीचे वाला पे नहीं, समझ गए ना। तो जो लोग ये गलती किए हो जाके सही कर लें फटाफट। और मुझे पता है कौन किया है, ये मत सोचना कि मैंने कर दिया इनको मालूम नहीं है, मुझे पता है वो कौन किया है। चलो तो जो किए उसको जाके सुधार लें फटाफट तुरंत। दस तक सभी को याद है ना? हाँ दस तक सभी को याद है? याद है ना? चंदन कुमार याद है ना भैया? विजेंद्र, किरण मौर्य। चलो अब आ जाओ ग्यारह पे। ग्यारह, ग्यारह का घन कितना होगा? देखो अब थोड़ा थोड़ा डिफिकल्ट होता जाएगा, बढ़ता जाएगा, याद रखना। कितना होगा? देखो समझो, ऐसे होगा ग्यारह गुणा ग्यारह गुणा ग्यारह, मतलब फाइनल में हम एक एक हल कर देते हैं। ग्यारह का स्क्वायर तो तुम जानते हो, जानते हो कि नहीं? ग्यारह का स्क्वायर जानते हो ना? एक सौ इक्कीस होता है, एक सौ इक्कीस ये कितना होता है बच्चा? एक सौ इक्कीस। इसमें ग्यारह से गुणा करोगे जब बच्चा बना तो ये हो जाएगा तेरह सौ इकतीस। कितना हो जाएगा? तेरह सौ इकतीस। भारती लहरी जी बहुत अच्छे, ठीक है। रामा देवी चलिए ठीक है, बहुत अच्छे, वेरी गुड वेरी गुड बच्चे, बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे। लेकिन जो मैंने कहा वो लोगों ने सुना नहीं, जाने दो, ठीक है, रहो तुम जैसे वैसे हम भी। चलो बारह का कितना होगा?
इसको भी क्या करोगे, ऐसे लगा दोगे, हाँ ये twelve into twelve into twelve, तो इसका तो कर ही लोगे। अच्छा मुझे एक बात बताओ जल्दी से फटाफट, हर कोई बताएगा वो क्या है, ये एक छोटकी संख्या का वर्ग कितना होगा। देखो मैं घन की बात नहीं कर रहा हूं, वर्ग की बात कर रहा हूं। कोई बताएगा एनीवन? खुशबू राजपूत जी, नाम तो आपका इतना बड़ा सा है, अब काम पता नहीं कितना बड़ा है भगवान जाने। दो चार बार और लिख लो, तीन बार तो लिखी हो, दो बार और लगा लो, यूट्यूब में तुम्हारा नाम ही दिखे। चलो देखो इसका जो वर्ग है वो क्या होता है, 144 होता है। अब कुछ गधे 1728 बता रहे हैं, वो सब इकट्ठे बता दे रहे हैं। देखो समझो 144 होता है, यानी ये दोनों का गुणा करोगे तो 144 आएगा, और इसका 12 से गुणा कर दो अलग से। हाँ भाई मैं तुमको निकालना बता रहा हूँ, कैसे आता है ये चीज बता रहा हूँ। तो ये कितना हो जाएगा, 1728। ये बात समझ में आई? एक चीज यहाँ से और ले लो, लगे हाथ फ्री में मिल रहा है, वो क्या है कि ये जो 1728 आ रहा ना बचवा, ये 1728 दिख रहा है, छुप तो नहीं रहा ना। इसका अगर तुम घनमूल करोगे, इसका घनमूल करोगे तो 12 आएगा, समझ गए ना। अगर 1331 का तुम घनमूल करोगे तो 11 आएगा। इसीलिए याद करवा रहा हूं कि तुमको याद हो जाए, ये सब करना ही ना पड़े, समझ रहे हो ना। संगीता नायक, मुझे मैथ में डायरेक्ट वकी गुना भाग नहीं आता है। देखिए जिनको भी नहीं आता है कोर्स ज्वाइन करिए, रेगुलर देखिए। अगर यूट्यूब पे पढ़ना है तो PVR स्टडी सब्सक्राइब करिए और डेली रात 9 बजे से लाइव आइए, फटाफट आइए लाइव, देर ना करिए। टाइम से जुड़ेंगे सब मिलेगा, पूरा मिलेगा, उम्मीद से ज़्यादा मिलेगा। लेकिन हाँ रेगुलर देखोगे तब, ये नहीं कि भंडारे के जैसे प्रसाद लेने एक दिन आ गए, अगले दिन पता नहीं कहाँ चले गए। हम्म? और डेली तब मिलेगी क्लास जब चैनल सब्सक्राइब करोगे, नंबर नोट कर लोगे, नीचे चल रहा है स्क्रीन पर तब, ठीक है। चलो चंदन कुमार काहे परेशान हो बच्चा तुम? हाँ मिस्टर चंदन कुमार, तुमको कौन सा दर्द हो रहा है बता दो। तेरह का इसी तरह से करोगे थर्टीन, तो ये thirteen into thirteen into thirteen हो जाएगा। इसको भी सिंपल है, कर लोगे। चलो फटाफट बताओ, जल्दी करो, जल्दी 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 जल्दी। कितना आएगा? कमेंट वमेंट शो कर दिया करो भाई जिनका होल्ड होता है। आप श्रेयांश पटेल डेली आते हो? चलो ठीक है, कोई नहीं लाइव आएगा तो तुम चले जाना अपने मौसी के यहाँ, का यहाँ आए हो, जाओ। चलो देखो इधर इसको कर लोगे ना भाई? तेरह का क्या करना है, हमें पता है कि तेरह का जो ये स्क्वायर होता है वन सिक्स नाइन होता है, और फिर से इसमें क्या करेंगे, मल्टीपल कर देंगे। हाँ कर लेंगे ना। इक्कीस सौ सत्तानवे आ रहा है एक ए, ठीक है, बहुत अच्छे, वेरी गुड। कितना आएगा? इक्कीस सौ सत्तानवे, बिल्कुल बिना मेहनत के लिख लो। कैसे हुआ पता है? अरे बचवा तेरह का तुमको पहाड़ा आता है, तेरह नवैया कितना होता है? अरे तेरह दामा एक सौ तीस होता है, तेरह नवैया कितना होता है? एक सौ सत्रह, सही बता रहा हूँ ना? हाँ सत्रह का सात हासिल आया कितना? ग्यारह, और तेरह का छह में गुणा कर लो, मल्टीपल तो कर ही लोगे, इसमें बताना नहीं है। चलो देखो इधर फोर्टीन में आ जाओ, फोर्टीन काहे को भाई, देखो इधर साइड में समझो, फोर्टीन का करो, जल्दी करो फटाफट। अभी ट्रिक बाद में बताएंगे, ये बेसिक है, ये उनके लिए है जिनको मैथ नहीं आती है, जो सारी उम्मीदें छोड़ चुके हैं कि मुझे अभी कभी मैथ आएगी, ये उनके लिए है। जिनको आती है वो जाएं कुछ और करें। चलो तो फोर्टीन का इसी तरह से आप लोग कर लोगे, इसमें भी ऐसे ही है। इसका मतलब है कि fourteen into fourteen into fourteen आपको थ्री टाइम मल्टीपल करना है। लिख लो, याद किए रहना, ठीक है। हर्षित पांडे जी बहुत अच्छे, हरिओम सिलावत, कंचन मौर्य गलत है आपका, गलत है कंचन जी। चंदन कुमार बच्चा देखो अभी नहीं हो रहा ये, हाँ ठीक है। श्रेयांश पटेल जी आपने गेमर का नाम हटा के नाम लिख लिया, अच्छी बात है। देखो अगर आपका कोई बड़ा चैनल है तो ठीक है, कोई बात नहीं, आप मत बदलो। लेकिन अगर चैनल वैनल नहीं है, फालतू का नाम बदले हो, कूड़ा करकट रखे हो, तो क्या मतलब। हाँ अगर आपके चैनल पे लाखों लोग हैं, दस बीस हजार लोग भी हैं, पाँच हजार लोग हैं, तो ठीक है मत बदलो, लेकिन फालतू का नहीं। चलो कितना आएगा? इक्कीस सत्तानवे के बाद सत्ताईस चौवालीस वालों का सही है, ठीक है। ब्रिजेंद्र जी ठीक है, ठीक है भाई, ठीक है। चंदन कुमार को होल्ड कर दो तो कितना आएगा? सत्ताईस चौवालीस। इनको मजा आना चाहिए। अभी अक्षरा सिंह को लाके डांस करवाएंगे तब ये देखेंगे, हाँ तब मजा आएगा, है ना। इनको मजा नहीं आ रही बोल रहे हैं, मतलब कुछ अलग होना चाहिए, है ना, मजा आए जहाँ से। तो यहाँ पे मजा नहीं आएगी बच्चा, जिंदगी तुम्हारी ना मजे के चक्कर में सजा हो जाएगी, इसलिए देख लो जो हो रहा है। चलो ये क्या हो जाएगा? फिफ्टीन, फिफ्टीन का करोगे कितना आएगा? इसका कर लोगे ना सभी, कर लोगे ना? सत्ताईस चौवालीस वालों का ठीक है, प्रदीप जी आपका भी ठीक है, जूली प्रजापति जी बिल्कुल ठीक है, बहुत अच्छे। भारती लहरी, छोटू, रंजन कुमार भाई, ये तैंतीस पचहत्तर वालों का सही है। इसमें सबसे पहले कौन बताया है? भारती, भारती लहरी एक दूसरी है भाई, भारती भट्ट दूसरी, मतलब इनका नाम है भारती भाटी। चलिए ठीक है।
इसका आएगा पंद्रह को पंद्रह में गुणा करोगे, फिर पंद्रह से करोगे, पंद्रह पंद्रह में कितना होता है, दो सौ पच्चीस होता है का, करके देख लेना जो भी होता है। फिर से पंद्रह से करोगे तो बच्चा ये तैंतीस पचहत्तर आएगा। कितना आएगा, थर्टी थ्री सेवेंटी फाइव आएगा। एक बात इसी पे लगे हाथ और ले लो, वो ये है कि अगर तैंतीस पचहत्तर का तुम घनमूल करोगे तो घनमूल करोगे बच्चा तो पंद्रह आएगा। ठीक है, समझ गए ना? हाँ समझ गए ना? रामा देवी ठीक है। रंजन कुमार, एके ने बताया था भाई, तो क्या करूं मैं, एके का नाम तो बोला था, एके तो बड़े पुराने स्टूडेंट हैं। चलो हो गया इतना, आगे बढ़ते हैं फिर हम लोग फटाफट। चलो अब देखिए आप लोग ये बताओ मुझे, इतना याद कर लिया कि नहीं? चलो जल्दी से फट से बता दो, बारह का घन अभी अभी लिखा था, अभी अभी बारह का घन। मैं बहुत तेज बोल रहा हूँ क्या? हाँ थोड़ा मुझे लग रहा है तेज बोल रहा हूँ क्योंकि आवाज रेड के क्रॉस चली जा रही है। बारह का घन कितना आया था? ये चार हजार छियानवे कौन बता रहा है? अरे गधो मैंने नहीं लिखा अभी, अभी तो मैंने कुछ लिखा ही नहीं। चलो बारह का घन मैंने पूछा है तुम लोगों से, बारह का घन, अब चेंज कर दिया मैंने सिस्टम। रंजय कुमार ठीक है, मैंने घन पूछा, नितेश पटेल गलत है, गलत है। भारती लहरी ठीक है, रविता कुमारी तुम्हारा भी गलत है, किसी का भी नहीं सही है इसमें। ये जो तुम लिख रही हो ना, ये किसी संख्या का होता ही नहीं घन। हरिओम ठीक है भैया, ठीक है। श्रेयांश पटेल ठीक है। देखो इसका ये मतलब नहीं कि मैं लिखवा रहा हूँ तो आगे का ही पूछूंगा, पीछे का भी तुमको याद रहना चाहिए। मैंने ग्यारह का मिटा दिया, नौ का मिटा दिया, इसका मतलब थोड़ी कि तुम भुला जाओ, नहीं, याद होना चाहिए। मतलब जैसे पूछा जाए तुरंत फट से बता दो। चलो सोलह का कितना होगा फिर भाई, सोलह का घन कितना होगा, याद कर लेना सभी। फोर जीरो नाइन सिक्स कितना, फोर जीरो नाइन सिक्स। देखो आता कैसे है, सिक्सटीन को सिक्सटीन में और फिर सिक्सटीन में गुणा करते हैं, हाँ जानते हो ना। सोलह छक्का छियानबे, हासिल आया नौ, सोलह एकम सोलह, सोलह नौ कितना होता है पच्चीस, दो सौ छप्पन होता है ना सोलह का वर्ग। तो इसमें क्या करोगे, सोलह से गुणा कर लो, ये बस हो गया फटाफट। समझ में आ रहा ना सभी को? आंसू जी आ रहा समझ में? कंचन मौर्य समझ में आ रहा है? ललिता कुमारी, संतोष वर्मा, सभी को समझ में आ रहा है ना? लिख लो फटाफट। तो सत्रह का लिख लो बच्चा, सत्रह का भी ऐसा ही कर लोगे, फोर नाइन वन समथिंग आएगा।
सभी छात्र चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। आप लिख के कमेंट करिए क्या कर रहे हैं भाई, कुछ तो करिए ना। लाइक और सब्सक्राइब करें सभी फटाफट। सब्सक्राइब इसलिए कर लें जिससे अगली क्लास में भी जुड़ पाएँ और बिल्कुल फ्री मैथ सीख पाएँ। एक बात अपने दिमाग में रख लो जो नए छात्र हैं, अगर आपको मैथ नहीं आती, आपने सारी उम्मीदें छोड़ दिया कि मुझे मैथ कभी आएगी, तो आज से ये बात भुला जाओ, भूल जाओ, हाँ भूल जाओ मुझे मैथ नहीं आती। याद कर लो कि मुझे मैथ आएगी, पक्का आएगी, अच्छे से आएगी, समझ रहे हो ना? तो आएगा, पक्का आएगा, सभी को आएगा, लेकिन रेगुलर क्लास देखना, बिल्कुल जाना नहीं कहीं, ठीक है? यादव सरकार, भाई देखो यार, यादव की सरकार तो अभी आई नहीं है, तुम नाम पहले से काहे रख के घूम रहे हो? हाँ चलो कमेंट करोगे नहीं करोगे तो फिर इकट्ठे कमेंट कमेंट दिखेगा। चलो ठीक है भाई, इसको एकदम से ब्लॉक करो। ये हार्ड वीडियो वाला आ गया जो वही है चंदन, इसको आप परमानेंट हाइड कर दो एकदम से। चलो देखो सत्रह का क्या करोगे, इसका भी उसी तरह से होगा, फोर नाइन वन थ्री होगा। आप सबको पता है ना, पता है ना बच्चा? देखो चाहे जितनी आईडी तुम बना लो, मतलब गूगल तुम्हें ब्लॉक कर देगा, इतनी अधिक आईडी बना लोगे, लेकिन यहाँ तुम्हारा कमेंट नहीं दिखेगा अगर तुम सोचो कि हम कुछ गड़बड़ करें यहाँ पे, क्योंकि हम ऐसे नहीं तीन लाख लोग को मैनेज करते हैं, उतना सिस्टम है, समझ रहे हो ना? इसलिए अगर चुपचाप पढ़ो, अच्छे से पढ़ना है तो, नहीं पढ़ना जाओ कुछ काम धाम करो, समझ रहे हो ना? तुम्हारे जैसे रोज आते हैं कुछ ना कुछ, रोज आते हैं, रोज जाते हैं। चलो तो ये हो गया। एटीन का कैसे करोगे? देखो इधर साइड में एटीन का, एटीन का क्यूब, इसका भी कर लोगे वैसे ही सिंपल सा। देखो इधर साइड में करवा दे रहा हूँ, फिर यहाँ लाके लिख दूंगा ये। पहले तो आप लोग मुझे बताओ अठारह का वर्ग कितना होगा, जल्दी करो। अठारह का वर्ग कितना होगा? हरिओम बताए हैं, ठीक है, हरिओम जी बहुत अच्छे, वेरी गुड। हरिओम ने सही बताया है, अट्ठावन बत्तीस आएगा, ठीक है, ठीक है भाई, ठीक है, वेरी गुड। एक एक का भी आ गया, ठीक है। कितना आएगा ये? फिफ्टी एट थर्टी टू। लिख लो फटाफट, नोट कर लो। और नाइनटीन का बता दो फिर लगे हाथ, बिल्कुल देर मत करो, चलो जल्दी करो, जल्दी करो। ये अड़सठ उनसठ आएगा, नीचे दिख रहा है तो ट्वेंटी का भी लिख लो, देर ना करो। देखो दो दूना चार दूना आठ होता है, ये आठ हजार आएगा। फटाफट इसको लिख लो। और एक बात सुन लो ध्यान से, आपसे विनम्र निवेदन है।
जितने भी छात्र जुड़े हैं सभी को तीन मिनट का टाइम है, जाके इस क्लास को अपने व्हाट्सएप की स्टेटस में लगाएं, लिख दें, मैथ सीखिए शुरू से, और आज जो भी ग्रुप हैं आपके उनमें शेयर करके आ जाओ। पूरे तीन मिनट का टाइम है सभी के पास, जाओ जल्दी से इतना करके आओ भैया, ऐसे मज़ा नहीं आ रही। सौ से कम बच्चे होते हैं, खुद ही शर्म आती है कि ढाई लाख बच्चे हैं, अगर सौ बच्चे भी लाइव नहीं है तो क्या मतलब पढ़ाने का भाई। एक को परसेंट तो नहीं है यार। हाँ, एक परसेंट जानते हो कितना होगा? एक परसेंट का मतलब सौ में एक, मतलब एक हजार में दस। कहने का मतलब कि एक लाख पे सौ बच्चे लाइव होने चाहिए, एक लाख पे सौ, तो कम से कम ढाई सौ बच्चे अगर लाइव आएंगे तब जाके एक परसेंट होगा। तो भाई ढाई सौ नहीं, मैं बोल रहा हूँ सवा डेढ़ सौ लोग रहेंगे तब भी तो अच्छा है ना। हम मानते हैं कि सभी नहीं आ सकते हैं क्योंकि बहुत सारे रीजन होते हैं उसके, कोई कहीं बिजी है, किसी के यहाँ आज सुख है, किसी के यहाँ दुख है, कोई बड़े आफत में पड़ा है, किसी के मोबाइल में नेट ही नहीं है, हाँ, किसी की लड़ाई हो गई है फलाने से, उसमें लगा है, तो ढेर सारी बातें होती ना। हाँ, किसी का आपस में ही गड़बड़ चल रहा है। तीन मिनट का टाइम मैंने दिया है, आप सभी से निवेदन है जल्दी से शेयर करके आ जाओ तीन मिनट में। इकतालीस, अभी दो मिनट बचा है, दो मिनट बचा है। निवेदन है आप सभी से, हाथ भी जोड़ ले रहा हूँ, अगर अभी नहीं शर्म आ रही तुम्हें तो जल्दी से शेयर कर दो, समझ गए ना। चलो जल्दी शेयर करके आ जाओ फटाफट, निवेदन है आप सबसे, फटाफट शेयर करके आ जाओ जल्दी से, और फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग। ट्वेंटी तक हो गया है। लिंक देना नहीं आता हमें, देखो देखो जिनको नहीं आता मैं उनको बता दूं, मैं कैसे बताऊं तुमको। हाँ अरे भाई ये देखो इधर साइड में देखो, दिख तो रहा है कि नहीं दिख रहा है? दिख रहा है। आ, मैंने तीन मिनट का टाइम दिया है तो तीन मिनट में मैं सब कुछ बता दूंगा। इधर साइड में देखो ये दिख रहा है, हाँ कुछ दिखा कि नहीं? इसको कमेंट को हाइड कर दो बगल में क्रॉस पे। अब देखो यहाँ पे क्या दिखा है, कुछ दिख रहा है तुम्हें कि नहीं? इस पे क्लिक करो, शेयर, शेयर लिखा है एस एच ए आर ई, और शेयर पे क्लिक करके फट से क्या करो, कॉपी लिंक पे क्लिक कर दो, लिंक कॉपी हो जाएगी, या फिर व्हाट्सएप पे सिलेक्ट कर दो, व्हाट्सएप पे चला जाएगा। जानते हो सब हो तुम लोग, बस मुझे परेशान करते हो। हाँ तुम्हारा मतलब है कि मुझे परेशान करो बस। चलो आगे बढ़े फिर चलें। अभी एक मिनट बचा है, पूरे वन मिनट बचा है। जो भी नहीं शेयर किए हैं फटाफट करके आ जाएं, फिर आगे बढ़े हम लोग। जल्दी करो, मैं थोड़ा और जूम कर देता हूँ इसको। चलो भाई देखो, आप लोग की भी कोई जिम्मेदारी होती है यार। अगर मैं रेगुलर आपको पढ़ा रहा हूँ हर दिन, तो आपकी भी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है आप उसे निभाइए, सब कुछ बेहतर होगा। और अगर आप उसे नहीं करेंगे, नहीं करना चाहते हैं, तो फिर ये गड़बड़ है, फिर ये पूरी तरह से गड़बड़ है, ये जान लो। हाँ समझ गए ना? चलो तो चलो फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग। मैंने जूम कर दिया इसको, थोड़ा और अच्छा दिखेगा और मस्त दिखेगा। चलो।
हो गया सभी कराए, पूरे तीन मिनट हो गए। उम्मीद करते हैं कि सभी लौट के आ जाएंगे। अब फिर हम आगे बढ़ते हैं। चलो देखिए, कोई भी चीज मुश्किल नहीं होता है, बस उसके लिए होता है अभ्यास की जरूरत। अगर आप अभ्यास करते हो तो सब कुछ बेहतर होगा, मजा भी आएगा, समझ में भी आएगा। लेकिन हाँ, अगर हम एक दूसरे को समझ के चलेंगे, मतलब हम पढ़ाएंगे यूट्यूब पे बिल्कुल फ्री, आप शेयर करोगे अपने सभी दोस्तों में और सबको दिखाओगे, खुद भी देखोगे, अपने सोना बाबू को भी दिखाओगे, और जिनके नहीं है वो दूसरे को दिखा दो, मतलब दोस्त वाली को। चलो देखो इधर, इस तक हो गया ना संख्या। अब इक्कीस पे आ जाओ, ट्वेंटी वन, इसका कितना होगा कोई बताएगा? हाँ, इक्कीस का कितना होगा? अट्ठावन बत्तीस बता रहे थे सभी अभी। ज्योति मिश्रा शेयर कर दिया, बहुत बहुत thank you आपको। सविता जी आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद, सभी को दिल से धन्यवाद, ढेर सारा thank you, इतना सारा thank you जो किए, कितना, इतना सारा, इतना सारा। चलो देखो, ये twenty one into twenty one into twenty one, इसका करोगे कितना आएगा? बहुत बड़ी गिनती आएगी, नौ हजार के समथिंग आएगी। अब तो यहाँ जगह भी काफ़ी नहीं बची है, मैं सामने से हट ही जाता हूँ, अगर इधर आता हूँ तो दिखता नहीं है क्योंकि मैंने जूम ज़्यादा कर दिया ना, अब मुझे इधर खड़ा होना पड़ेगा। चलो कितना आएगा? नाइन थाउजेंड प्लस आएगा। क्यों? क्योंकि इक्कीस का जो वर्ग था वही आपने देखा था, लगभग इक्कीस सौ के आसपास था ना। हाँ, इक्कीस का जो वर्ग था वो कितना था? काफी ज्यादा था ना, बानवे इकसठ बता रहे हैं कोई। चलो श्रेयांश पटेल, दीपक, हरिओम, रविता और महतो क्रिएशन, ठीक है भैया, बहुत अच्छे, वेरी गुड, वेरी गुड बच्चे। इसका होगा कितना होगा? Ninety two sixty one, ninety two sixty one. लिख लो फटाफट, लिख लो, छाप लो। चलो हो गया, आगे बढ़ते हैं अगला। देखो बाईस का कर लो। देखो कल से हम करवाएंगे आगे क्वेश्चन, ऐसा नहीं कि रोज यही करेंगे, नहीं, आज लेकिन हम लिखवाएंगे, आज हम लिखवाएंगे क्योंकि ये जरूरी है। बाईस का कितना आएगा? छोटू यादव आप ही बता दो कितना आएगा। पूनम कुमारी आप भी किए हैं, चलिए ठीक है, बहुत अच्छी बात है। अभी कुछ लोग गए हैं शेयर करने, अभी आए ही नहीं है। दस हजार छः सौ अड़तालीस कितना आएगा? दस हजार छः सौ अड़तालीस। हाँ समझ में आया ना, कितना आएगा? दस हजार छः सौ अड़तालीस। जूली प्रजापति जी बहुत अच्छे, वेरी गुड। चलिए तेईस का लिख लो। आपको एक ट्रिक बता दें क्या? ट्रिक से करोगे आप लोग? देखो एक ट्रिक बता दे रहा हूँ छोटी सी, लेकिन आ, और ज्यादा उस पे क्वेश्चन मैं अभी नहीं करवाऊंगा। पहले अच्छा कुछ लिख लो तब करवाते हैं। लिखो।
Twenty three into twenty three into twenty three. देखो वो दस हज़ार आया, ये लगभग बारह हज़ार के समथिंग आएगा। कितना आएगा भाई? आकांक्षा राजावत जी बताइए कितना आएगा? ये बारह हज़ार एक सौ सड़सठ के लगभग आएगा। क्यों, सही बोल रहा हूँ कि नहीं? एक बार मैं सामने आता हूँ तो अक्षर छुप जाते हैं, इसलिए मुझे खुद ही छुपना पड़ेगा कि आपको अक्षर दिखे, हम दिखे या ना दिखे। दीपक कुमार जी आ रहा कुछ समझ में? देखो बच्चा अभी डीएलएड वाली भी चलवानी है। हाँ चलो ठीक है, तो चौबीस का लिख लो, टाइम लगता है लिखवाने में। चौबीस का करो फटाफट, तेरह हजार आएगा लगभग, तेरह हजार आठ सौ चौबीस। इसी तरह से पच्चीस का लिख लो बच्चा, पच्चीस का वही जानते हो जो पंद्रह हजार छः सौ पच्चीस आया था। हाँ कितना आया था? पंद्रह हजार छः सौ पच्चीस। इस तरह से आज हमने आपको क्या किया, लिखवा दिया पच्चीस तक का घन। अब याद करके आओगे तो अच्छी बात है, नहीं याद करके आओगे तो फिर भगवान ही मालिक हैं आपके। हाँ जो भी मानते हो भगवान अल्लाह, तो इसलिए क्या करो, याद करके आओ ये सब, तभी अच्छा आएगा, तभी मज़ा आएगा। याद नहीं करोगे तो बिल्कुल मज़ा नहीं आने वाला है। समझ गए ना? चलो तो आप लोग बातों को समझते चलो, बेहतर होगा, अच्छा होगा, मज़ा भी आएगा। अभी दस बजे आपकी डीएलएड की क्लास होगी, इसलिए इस क्लास को यहीं पे ख़त्म करेंगे आज बस, क्योंकि दस बजे अगली क्लास है, तो दस बजे अगली क्लास भी देखना है, है ना? दस बजे अगली क्लास है तो इसको यहीं पे बंद करते हैं। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद दिल से। जितने भी नए साथी जुड़े हैं, अगर मैथ सीखना चाहते हैं तो वो इस चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें, PVR study को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें, जिससे कि अगली क्लास में भी जुड़ पाएँ। तो साथियों चलते हैं, फिर मिलेंगे अगली क्लास में। बहुत बहुत thank you आप सभी को दिल से धन्यवाद।